हाई प्रेंज, आम काजन, आम सागर, आज हम रियक्शन करने वाले हैं, हसी टीवी का वीडियो है, लेटेस्ट न्यूज अप्डेट आफ इस्रेल एंड पैलेस्टीन, तो चलिए व्यों शुरू करते हैं बहुत दिनों से इनकी लड़ाई चल रही है, और सिर्फ गाजा की और पैलेस्टायन की और के लोग मायरे जा रहे हैं, तो अभी तक अरब वर्ल्ट सो रहा है, तो आप सोच सकते हैं कि सिर्फ बाते हैं, कि हम इनकी मुसल्मानों के साथ हैं, बाते करी जा रहे हैं, और कुछ पाले स्टाइन के लोगों ने इद भी नहीं वनाई है शांती से बहुत सारे रॉकेट्स उस दिन भी उंतर गिजे थे तो ये वीडियो देख लेखे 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 असलाम अलेकुम दोस्तों मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी 10 माई को यरुशिलम में मफजिद अलकसा पर अचानक से इसराइली फोजियों ने हमला शुरू कर दिया वहां मजूद नमाजियों पर बुलट फायर किये और गैफ शेल पहंके जिससे 330 फलस्तीनी जखमी और शहीद हो गए और इसी दुरान चे इसराइली फोजी भी जहनुम वासिल हुए अब इस तनाज़े की वज़ा ये है कि फलस्तीन को आइस्ता आइस्ता मुसल्मानों से खाली करवा कर और मफजिद अलकसा को शहीद करके यहूदियों को हैकल सुल्मानी तामीर करना है और जहर है कि अगर फलस्तीनी मुसल्मान इस इस इलाके के अंदर मजूद होंगे तो इसके बाद एक अच्छी खासी रिटेलियेशन और जंग की सुरत्याल पैदा होगी लहाज़ा इन्हें यहां से निकालना जरूरी है सो इसी चीज़ का बदला लेने के लिए हमास ने आज 150 रौकेट फाइर किये और वो भी इसराइल के दारूल अकूमत पर जिन में से 90% इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम ने हवा में तबाह कर दिये लेकिन जो बच गए वो जाकर बिल्डिंग्स पर और इंफरस्ट्रक्टर पर गिरे आपको बताता चलूं के हमास फलिफेंस सिस्टम एक टार्गिटिट सिस्टम है जो के हवा से रौकेट फाइर करके अपनी तरफ बढ़ने वाले शौर्ट रेंज रौकेट्स को या मिजायल्स को हवा के अंदर ही तबाह कर सकता है लेकिन कुछ मिजायल फिर भी बच्च कर हमला करने के अंदर कामयाब रहे और ये मिजायल तिल अबीब के शुमाल में मजूद हलौन शहर के अंदर गिरे जिसकी वज़ा से तीन इसराइली जखमी हो गए घजा की साहली पर्टी से उपरेट करने वाली इस इसलामिक तन्जीम को इसलामी मुमालिक फंड करते हैं निरान, तुर्की, उर्दन, शाम, मिसर और दूसरे अरब मुमालिक जो अपना नाम जाहर नहीं करते हैं क्योंके दुनिया के सामने अगर वो नाम को जाहर कर देंगे तो इन पर भी अमेरिका की तरफ से पबंदिया लग जाएंगे और इनकी सावशों का शिकार होकर ये जंग को रोका गया और 2007 में हमास ने एक बार फिर से घज़ा पर कंडूल हासिल कर लिया जिसके बाद से मौाइदे की खिलाफ वर्जी करने के बाद यहोदियों ने मुसलसल घज़ा पर हमले जारी रखे हुए हैं अभी हाली में हमास के 150 रॉकेट फायर किया जाने के बाद इसराइली एर फोर्स ने घज़ा पर एर फ्ट्राइक किया है जिसके नतीजे में इन्हों ने एक बुलंदो बाला सकाइस्क्रेपर इमारत को मिजाल के जरिये तबाह कर दिया बिना ये परवा किये कि इस इमारत के अंदर कितने बेगुना लोग मजूद हैं इनके दावे के मताबिक इन्हों ने 130 मिल्ट्री टार्गिट किये जिसके अंदर 15 कमांडर हमास के शहीद हो गए अब यहूदियों का रोना पिटना तो बनता है क्योंके जिस दिन हमास ने इन पर 150 रॉकेट फाइर किये ये यहूदियों के लिए एक बहुत ही मुकदस और आहम दिन था क्योंके यहूदी इस चीज़ पर जशन मना रहे थे कि आज के दिन उन्होंने 1967 के अंदर यरुशिलम के मश्रिकी इसे पर कबज़ा किया था और इसी जशन के दिन हमास ने रॉकेट फाइर कर दिये मैंने आपसे पहले भी का था कि जब तक इन लोगों को तकलीफ नहीं पहुंचाए जाएगी इनसे बदला नहीं लिया जाएगा इन्हें समझ नहीं आएगी कि किसी के घर में गुस कर इसे जलाने पर इसकी जमीन पर कबज़ा करने और इसके घर के लोगों को मारने की तकलीव तर असल होती क्या है जबके मुसल्मान यहां दुआएं करने के लावा कुछ कहरी नहीं रहे कि आला ताला की तरफ से कोई गैबी मदद आएगी जबके ऐसा नहीं होता दुनिया को आला ताला ने एफट के साथ और फिजिकल फिनामेना के साथ जड़ा हुआ है पहली बात तो यह है कि आला ताला की गैबी मदद इमान वालों के लिए आती है और मुसल्मान तो अपने मफाद के लिए फिरकों में बढ़ चुके हैं बे अमल और बे किरदार हो चुके हैं हमें सलाओ दिन आयूबी तो चाहिए जो के एक बार फिर से मफचिद अलकसा को या फलस्तीन को फता करे लेकिन क्या इसे पैदा करने वाली बाहया और बाकिरदार माह हमारे दर्मियान हमारे मौशरे के अंदर मजूद है जरा सोच कर बताएं और दूसरी बात ये है कि अगर गैबी मदद से ही सब कुछ हासिल हो जाता तो लाकों सहाबा जो के जंगों के अंदर काफरों के खिलाफ जहाद करते हुए शहीद हो गए हम सब मानते हैं कि वो अल्ला के वली थे तो क्या वो घर बैटकर दौाएं ना करते है और अल्ला की गैबी मदद का इंतजार करते है और अल्ला ताला बिना किसी एफट के रोमन और पर्शियन अमपाइरिन के कदमों में डाल देते है क्या जरूरत थी सहाबा कराम को अपनी जानों का नजराना पेश करने की अल्ला के रसूल सलला लिए वालिए वसलम के दंदान मुबारिक जंग और अहुद के अंदर लड़ते हुए शहीद हुए आप सिर्फ दौा करके पूरी दुनिया को फता ना कर लेते दान के शहीद होने का मतलब आप समझते हैं हवरत अली रसिला तला नों ने धाल को उल्टा करके इसके अंदर पानी जमा किया और आपके खून को रोकने की कोशिश की काफरों को तबलीग करने पर आप सलला लिए वालिए वसलम पर ऐसे पत्तर बरसाए गए कि आपके जूते खून से बर गए और आज इस नबी की उमत ये चाहती है कि घर बैठे बैठे काफरों के खिलाफ वो कीबोर्ड पर जिहाद करे या पिर अल्टाला की तरफ से कोई घैबी मदद आए इन्हें इस काम के लिए कुछ ना करना पड़े अफसोस सद अफसोस दुनिया को अल्टाला ने एफर्ट से जोड़ा है तारीख में तो कई बार कावा पर भी हमला हो चुका है लेकिन हर बार अल्टाला की तरफ से परिंदे इसे बचाने के लिए नहीं आए आग भी सिर्फ एक ही बार अवरत इबरहीम को बचाने के लिए ठंडी हो गई थी लेकिन उसके बाद वो अपनी फितरत कभी नहीं बदलेगी क्योंकि दुनिया का निजाम आपकी एफर्ट से जुड़ा हुआ है और अगर हर चीज़ चींदर आलगा की गैबी मदद आना शुरू हो जाए तो काफरों पर भी हख जाहर हो जाएगा उनको भी यकीन आजाएगा कि आलगा की जात मजूद है लेकिन दुनिया के अंदर रहते हुए बिना देखिए आला की जात पर इमान रखना ही तो दुनिया के अंदर असल इम्तियान है आप ﷺ की अदीस मुबारका है जिसका मफूम ये है कि काफरों के दिलों पर रोब रखने के लिए अपनी फोजों को हर वक्त त्यार रखो ताके वो इसके खौफ से हमला ना कर सके आप अंदाजा लगाएं कि यहूदी एक छोटे से हमले के बाद इतना ज़्यदा बुखला गय हैं अगर इन पर इकठे होकर मुसल्मान फोजे मुसलत हो जाएं तो इनका क्या हाल होगा लेकिन हम मुसल्मान जो पहले रंग नसल और फिर्कों के अंदर बटे हुए हैं इकठे बला कैसे होंगे खुशी हुई यह सुनकर के तुर्की के अधारल अकूमत अंकरा के अंदर इसराइली जंडों को जला कर इतजाज किया गया मिसर और उर्दन ने भी खुल कर इसराइल की मुखालत की जबके सौधी अरेबिया ने निटल बिया कि दोनों मुलक इस तनाजे को नॉर्मल करने की कोशिश करें लेकिन अगर तिनकों की तराम बिखरने की बजाए सब इसलामी मुलक की कठे होकर इताद बना लें और एक पॉइंट पर जमा हो जाएं तो इनकी क्या मजाल है कि फलस्तिन या दूसरे किसी इसलामी मुलक पर ये जल्म कर सकें लेकिन जाहर है कि बोजिल बन्दा ये मौका कभी नहीं छोड़ता के कमजोर पर जल्म करें लेकिन आप इस बारे में क्या सुचते हैं अपनी कीमती राय का इजार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजएगा बल्दा आला हमें समझने की और अमल करने की तुफिक अदा फरमाए अमेन इलान बालफोर उन्निस सो सत्रा यहूदी आबाद होने शुरू हो गए और असल में इसी के लिए खिलाफत को मनसूख कराया गया सुल्टान अब्दुल्हमीद अगर्चे ये तुर्की खिलाफत जो है बर्दे बीमार कमजोर फिर भी वो मुसल्मानों वाला जजबा इतना था उन्हें बड़ी से बड़ी निश्वत पेश की गई थी उन्होंने जब तक खिलाफत अस्मानिया बरकरार रही यहूदियों को फिलिस्टीन में आबाद होने की जाज़त नहीं थी लहादा उन्होंने उस खिलाफत ही काबिस पर तेह कराया इसलिए कि न रहे बास न बजे बास री ना मुसल्मानों की वहदत मिली की कोई अलामत दुनिया में बाकी रहे और ना मुसल्मान किसी मसले पर जमा होकर कोई मौकर भी खियार कर सके बहुत ही अच्छा वीडियो था और मेरे खाल से इन्होंने बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की की तिनकों की तरह भी करने की बजाए आप सब एक साथ मिलकर इसराल के साथ कुछ तो करें क्योंकि अगर हर बार अल्ला परिंदे या फिर हर बार हम यहीं सोचते रहें कि अल्ला की मदद आएगी और यह सब खत्म हो जाएगा तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा क्योंकि अल्ला ताला ने अगर एसा होता तो जो सहाबा है जो इसके पिछले जमाने में भी शहीद हो चुके हैं तो उन्हें भी बचाते क्योंकि वो तो हमसे भी ज्यादा बड़े ओधे वाले थे और अच्छे इमान करने वाले थे तो वो इमान वाले भी थे तो उनको तो अल्ला तो बचाते ही लेकिन यह इंतिहान होता है हम सबका कि अगर हम पर कोई आच आए तो हम खुद कोई सेव कर सकते तो लेकिन अगर सब मुसल्मान अगर एक हो जाए और जैसे तरकी ने साथ दिया वैसे सब मुसलिम कंट्रिज है उन्होंने साथ दिया तो एसा तो नहीं हो सकता लेकिन इस वीडियो में कहा गया है कि जो मुसलिम है वो भी भी खरने लगे तो एसा मुम्किन ही नहीं है कि व अगर अल्ला हर बार हमें बचाएंगे तो फिर कुछ जरूरत नहीं है देशों को अपनी सेनाई बनाने की खास करके मुस्लिम देशों क्यों क्यों कि काबा पर भी हमला हुआ था और हर बार अल्ला ने परिंदे या आग को नहीं बुझाया था सिर्फ एक या दो एक ही बार बचाया था तो इसा नहीं है कि हर बार बचाएं तो हमें ही कुछ करना की थीक है बचायेंगे अल्ला क्योंकि अल्ला का खुद का घर है एक बार परिंदों की मदद से बचाया था और एक बार आग को रहंडा किया था जब एक कोई तो सहाबा थे उनको उसमें डाला गया था हजरत इब्रहीम थे मेरे ख्याल से तो फिर अगर इसी बात का हम ब्रक्तार करते बेटेंगे घर में बैटकर हैस्ट्रैकच चलाएंगे इसराइल के खिलाफ तो कुछ नहीं होने वाला उनके ऊपर कोई परिंदे नहीं जाएंगे बं बरसा ने के लिए या फिर कंकर बर्सा ने तो आपको तो पता है कि क्या करना है मतलब कुछ करना नहीं आपको डारेक्ली चल के इसराइल पर हमनाद ही करना है पर मेरे काल से यह सोचना चाहिए मुस्लिम देशों को कि कितने दिनों तक आप लूग एक दुसरे के खिलाव बाते करेंगे एक दुसरे के खिलाफ रहेंगे अगर आप साथ रहेंगे तो ही आपकी पावर कुछ काम आएगी अगर आप अलग-अलग जाएंगे तो कुछ भी नहीं होने वाला और तर्की का अच्छा है कि उसके पास पावर भी है और वेबंस भी है तो वो मदद करती है तो अच्छी बात है और तर्की को भी ज्यादा तरदेशों ने साथ देना चाहिए और तर्की जो है वो बहुत ज्यादा पावरफुल होने वाली है शायद कि दो हजार बाइस में उ तो अगर वो मिल जाए तो अमेरिका उससे विडियो आ रहे थे कि अमरीका उससे डर रही है क्योंकि तरकी को बहुत ज्यादा पावर मिलेगी और अमरीका से सुपर पावर हो गया तो वो तो राज करेगा और इससे पहले टरकी अपने देश में खुदाई करके पेट्रोल भी बहुत सारे जो माल है बाहर से मंगाना पड़ता था अपने देश में नहीं प्रोडूस कर पाता था और इतने सारे पॉइंट्स होने के बाद भी वहाँ पे जो क्रूड ऑल है वहाँ पे निकल सकता है टरकी में बहुत सारी जगों पर फिर भी नहीं निकालता था क्यूंकि उस पर पाबंदिया लगी थी पहले तो अब वो सब खतम होने वाली है 2022 में और इंसान की बात मुझे बहुत अजीब लगती है कि इतने सारे हमारे मतलब हम है इतनी अच्छी जिंदगी दी है हम इतने खुबसूरती से जी रहे और यह जो यहुदी है या अमेरिका है बहु ज्यादा मिल जाए तो और भी ज्यादा कमाने की लालच करता है और एसे बुरे काम करता है तो मुझे बहुत कुशी है कि जो जिसके पास बहुत थोड़ा है वो मतलब अच्छे से तो रह सकता है कि मेरे पास इतना है तो मैं सुखी तो हूँ लेकिन यह सब लोग जो होते है उनके पास इतना सब होने के बावजूद भी मतलब जो गरिब लोग होते है वो चोटी-चोटी बातों के ले लड़ते है और यह इतनी बड़ी-बड़ी बातों के लिए तो उन्हें इनके बारे में सोचना चाहिए ना कि उस पर कबजा करना है तो हमारा कुछ भी नहीं रह लि得 बहुत भागता है उसको कहा जाता है कि जितना तुम-भागोंगे तिम्हारी जयगा होगी वोग सब्सकूत के लिए और Seems अच्छा होता है उसने कहा कि छे पीट के लिए मतलब जगा तो छे पीटी है इसकी वह इसने इतने सारी चक्र लगाए तो इंसान को समाइड़ना चाहिए हमारा कुछ भी नहीं हम सिर्फ कबर में जाने वाले है या मतलब अन्तिविधी जैसे जिस धर्म का होता है वैसे हो सकत मैपंए पैल своर्या है बदलता रहा है और आज trusted 15% है जो टान सब्सक्तार में पर बहुत कितने जगह पर रहे रहे हरा है पहले हों कितना जगह पर पर था मैЦे करने से फ़िकते हैं कि इसे ऊचछना सstar की डिलेकी panas पर बहुत सारी देशों के जो सपर्ट कियों जैसे इसा डिक्लेर नहीं हुआ है तो फिर भी सोचना चाहिए यूइनसी को कि क्लियर ली दिकरा है फिर भी आप नहीं बोल रहे हैं तो ऐसे हमले करेगा ही इसराइल क्योंकि वह भी शाय देशिमा जो सुपर पावर है उनसे डरती होगी तो फिर इसका कुछ फायदा नहीं है यूने लेट गनेशन का हमने सुना है कि इसराइल बहुत सारे देशों को करजा देते हैं और उसके उपर हवे हो जाते हैं उनका बदला लेते हैं और इससे फायदा हैं तो इसा नहीं करना चाहिए इसराइल को तो बहुत दुरा हजाब होगा तो चलिए वीडियों बहुत अच्छा था अगले वीडियों